सो हेलो एवरीवन दोस्तों, first of all very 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 good afternoon to all of you. कैसे हो आप लोग? तो सब लोग आ जाओ जल्दी से दोस्तों, आपके टेक्स्ट बुक का पेज नंबर 111 जो है वो वाले पेज पे सब लोग जल्दी से आ जाओ फटाक करके। और यहाँ पे अपन क्या करेंगे बोलो तो ये जो एक्सरसाइज उन्होंने हमको दिया हुआ है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो आज अपन यहाँ पे कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो अभी देखो उन्होंने यहाँ पे क्या दिया है, select the most appropriate alternatives from those given below, ठीक है। तो यहाँ पे हमको कुछ उन्होंने चीजें दी बेटा, उसका हमको यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन ढूंढना है, okay. Not for profit concern renders dash services to the public at large. यहाँ पे जो एनपीओ है दोस्तों वो कौन सी सर्विसेज देता है लोगों को? जैसे कमर्शियल सर्विस देता है क्या मुझे बोलो? नहीं, कमर्शियल सर्विस तो वो देंगे जिसका वहां पे पैसा कमाने का इंटेंशन रहेगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर रहेगा ना दोस्तों वो अपना रहेगा वहां पे सोशल सर्विसेज। कौन सा रहेगा मुझे बोलो? सोशल। एनपीओ का जो ऑब्जेक्टिव वो क्या है? सोशल सर्विस देना है ना, तो यहाँ पे क्या रहेगा? सोशल सर्विसेज का आंसर आ जाएगा। बोलो समझ में आया क्या? दूसरा देखो क्या बोल रहा है, डोनेशन फॉर स्कॉलरशिप फंड। अभी मुझे एक बात बोलो सुनो, जब भी अपने को किसी भी फंड के लिए अगर डोनेशन मिलता रहेगा ना तो ये अपना वहां पे स्पेसिफिक डोनेशन वहां पे माना जाता है, ठीक है। तो हमेशा याद रखना दोस्तों कि जब भी आपको वहां पे कोई भी स्पेसिफिक डोनेशन अगर मिलेगा ना तो ये हमारा वहां पे कैपिटल रिसीट होगा। कौन सा रिसीट होगा बच्चों? कैपिटल रिसीट होगा, ठीक है। तो वहां पे सब लोग इसको जल्दी से टिक करो कैपिटल रिसीट को, फटाक करके टिक करो कैपिटल रिसीट को। समझ में आया क्या? हमेशा याद रखना फंड मतलब आपका स्पेसिफिक डोनेशन, स्पेसिफिक मतलब कैपिटल रिसीट, ठीक है। आगे देखो, income and expenditure account is a dash dash account. तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट कौन सा अकाउंट होता है मुझे बोलो जल्दी से। इनकम एंड एक्सपेंडिचर से मुझे सरप्लस डेफिसिट मतलब प्रॉफिट लॉस मतलब नॉमिनल अकाउंट हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा बोलो? नॉमिनल अकाउंट, एकदम बराबर, ठीक है ना। अभी उन्होंने आगे क्या दिया देखो, outstanding subscription at the end of the year represents, ठीक है। अभी आप लोग मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि आउटस्टैंडिंग मतलब क्या है? तो आउटस्टैंडिंग मतलब जो भी सब्सक्रिप्शन का पैसा मुझे करंट ईयर में वहां पे मिलना चाहिए था लेकिन वो मिला क्या बोलो? नहीं मिला। तो जो भी पैसा मुझे मिलना चाहिए था लेकिन नहीं मिला, मतलब वो मेरा वहां पे एसेट होगा कि नहीं होगा बोलो? हंड्रेड परसेंट एसेट होगा। समझ में आया क्या? तो ये मेरा यहाँ पे क्या बन जाएगा दोस्तों? एसेट बन जाएगा। क्या बन जाएगा बोलो? एसेट बन जाएगा। चलो नेक्स्ट देखो उन्होंने क्या दिया दोस्तों, आगे उन्होंने वहां पे हमको दिया subscription received in advance during the accounting year is called as. अभी मुझे एक बात बोलो, ठीक है, जब भी आपको वहां पे दोस्तों कोई भी अमाउंट अगर एडवांस में मिल जाता है, ओके, तो वो आपका क्या होगा बोलो? वो आपका लाइबिलिटी होगा। वो आपका क्या होगा बोलो? लाइबिलिटी होगा। सबको समझ में आ रहा है ना? अगर हमको कोई भी पैसा अगर एडवांस में मिलता है तो हमारा करंट ईयर का इनकम थोड़ी ना होगा, वो अपना लाइबिलिटी होगा। नेक्स्ट देखो उन्होंने क्या बोला है, एक्सेस ऑफ इनकम और expenditure is termed as. Income ज्यादा एक्सपेंडिचर से, तो इसको अपन क्या बोलते हैं बताओ? अगर मेरा इनकम ज्यादा एक्सपेंडिचर से तो उसको अपन वापस सरप्लस बोलेंगे, बोलो सरप्लस बोलेंगे। समझ में आया क्या? नेक्स्ट देखो क्या बोल रहा है, not for profit concerns prepare dash dash account instead of P and L account. बोल सकते हो क्या?
एनपीओ वहां पे कौन सा अकाउंट बनाता है बच्चों? तो वहां पे वो बनाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। कौन सा बनाएगा बोलो? इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट वहां पे वो बनाता है, ठीक है। तो वहां पे आप लोग टिक करोगे किसको मुझे बोलो? इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को वहां पे आप लोग टिक कर दोगे। जल्दी से फास्ट, किसको टिक करोगे? इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को वहां पे आप लोग टिक कर दोगे। बोलो डन क्या? इतना किया क्या बोलो? राइट, एकदम बराबर। चलो अच्छी बात है। आगे देखो, the closing balance of receipt and payment account. अभी रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट मतलब कैसा रहता है बोलो? ये सेम टू सेम हमारे कैश बुक जैसा रहेगा, बरोबर है क्या? तो कैश बुक का क्लोजिंग बैलेंस किसका रहेगा बोलो? कैश एंड बैंक का रहेगा। किसका रहेगा बोलो? कैश एंड बैंक का। वो हमको यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस बताएगा। ये किसका क्लोजिंग बैलेंस बताएगा? कैश एंड बैंक का क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पे हमको बता। चलो नेक्स्ट देखो क्या दिया है, not for profit organisation is also called as, क्या बोलते हैं इसको अपन वहां पे? इसको वहां पे अपन सर्विस ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं। समझ में आया क्या? हमेशा याद रखना, not for profit का जो मेन इंटेंशन होता है वो क्या होता है मुझे बोलो? लोगों को सर्विस देना होता है। तो इसका ऑब्जेक्टिव रहेगा आपका सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। क्या बोलेंगे इसको? सर्विस ऑर्गेनाइजेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो क्या दिया है आगे उन्होंने दिया expenditure on purchase of building. अभी मुझे एक बात बोलो, आप बिल्डिंग अपन रोज रोज करते क्या कभी कभी करते बोलो? कभी कभी करते। तो जो भी चीजें अपन वहां पे कभी कभी करते उसको अपन वहां पे बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्या बोलेंगे बच्चों? कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलेंगे। बोलो समझ में आया? यहाँ पे सब लोग मार्क करोगे कैपिटल को। बोलो इतना हुआ क्या रे?